जय माता दी। आज की इस वीडियो में हम लोग गुरुवार व्रत कब और कितने गुरुवार व्रत रखना है शुभ, इसका पूजा विधि क्या है और इसका महत्व क्या है, इसके बारे में जानेंगे। सप्ताह में बार के अनुसार कई व्रत रखे जाते हैं, इनमें से इन्हीं में से एक है बृहस्पतिवार या गुरुवार का व्रत। हिंदू पंचांग के अनुसार गुरुवार या बृहस्पतिवार का दिन श्रीहरि भगवान विष्णु और बृहस्पति देव को समर्पित होता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा और व्रत करना शुभ माना जाता है। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। इससे घर पर सुख, समृद्धि और धन संपदा बनी रहती है। वहीं इस व्रत के प्रभाव से कुंडली में गुरु ग्रह भी मजबूत होते हैं। गुरुवार का व्रत करने से वैवाहिक जीवन सुखमय बनता है। यदि कुंवारी कन्याएं इस व्रत को करती है तो उन्हें मन चाहे वर की प्राप्ति होती है और शादी में उत्पन्न हो रही बाधाएं भी दूर होती है। यदि आप गुरुवार का व्रत करना चाह रहे हैं तो व्रत से जुड़े नियमों को जरूर जान लें। गुरुवार व्रत शुरू करने से पहले ये जान लें कि व्रत का संकल्प कितने दिनों के लिए और कब लेना चाहिए, व्रत का उद्यापन कब करना चाहिए। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। सोलह गुरुवार का व्रत होता है अति शुभ। गुरुवार व्रत आप एक, तीन, पाँच, सात, एक साल आजीवन या संकल्प के अनुसार कर सकते हैं, लेकिन सोलह गुरुवार का व्रत करना शुभ माना जाता है। सोलह गुरुवार व्रत करने के बाद इसका उद्यापन कर दें। यदि पुरुष गुरुवार व्रत करते हैं तो वे लगातार सोलह गुरुवार व्रत कर सकते हैं। वहीं महिलाएं मुश्किल दिनों में व्रत को छोड़ सकती हैं। शुद्ध होने के बाद अगले हफ्ते से व्रत को पूरा किया जा सकता है। तो अब जानते हैं कि गुरुवार का व्रत कब शुरू करें। गुरुवार का व्रत आप किसी भी माह के शुक्ल पक्ष के पहले गुरुवार से शुरू कर सकते हैं। वहीं अनुराधा नक्षत्र वाले गुरुवार से व्रत की शुरुआत करना शुभ माना जाता है। इससे बृहस्पति देव देवता की कृपा हमेशा बनी रहती है और भगवान का कृपा प्राप्त होता रहता है। लेकिन पौष माह माह में इस व्रत की शुरुआत न करें। यदि आप पहले से व्रत कर रहे हैं तो पौष माह में व्रत और पूजन किया जा सकता है, लेकिन पौष माह में से व्रत करने का संकल्प नहीं लेना चाहिए। तब जानते हैं गुरुवार व्रत के लाभ के बारे में। गुरुवार व्रत के कथा में इस व्रत के लाभ और महत्व के बारे में बताया गया है।
अगर आपको कथा सुननी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कथा का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप कथा सुन सकते हैं। इसके अनुसार जो व्यक्ति गुरुवार के दिन व्रत रखकर भगवान विष्णु की पूजा करते हैं और इस व्रत को कथा को पढ़ते हैं, उन्हें भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस व्रत को करने से व्यक्ति के सारे कष्ट दूर होते हैं और सुखों की प्राप्ति होती है। इससे माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसा लगा Comment में ज़रूर बताएं और आपका कोई सवाल हो तो Comment में ज़रूर पूछें। जय माता दी।